एक लव्य विद्या संकूल विघु विक्रम सारापही ने B.S.C. की परिखसा काँपास की जवाब चे चेबरीज में दोक्टर विक्रम सारापही की पतनी का नाम क्या था जवाब मुरुना लेनी जब्सक mettरीज का नाम है जवाब इंगिलिंड में प्रस्न बीजो, कोस्टक में से उजित सब्द जुन्त कर रिक्ति स्थानों की पूर्ती कीजियें पहलू, डोक्टर विक्रम सारा भाय का परिवार एक प्रतिश्टीट खाली जिगिया का परिवार था जवाब उध्योग पति बीजो, डोक्टर विक्रम सारा भाय ने ब्रम्हान तथा सोर मंडल के कहीं खाली जिगिया प्रश्णों का हल निकाला जवाब छटिल, त्रीजो, पारत सिर्कार ने खाली जिगिया में विग्नानी कुप करणों में से युक्त प्रयोक्सला स्थापिक की जवाब गुल्मर्ग चोथू, विक्रम सारा भाय को खाली जिगिया कार्ना में प्रियते जवाब सासी पाचमू थुम्बा त्रिवेद्रम में खाली जिगिया की गती रुग जाने से डोक्टर विक्रम सारा भाय की मृत्ति हुई जवाब छे हदर रस्न जोथो, सही वाक्यांस चुनकर विधानों को पोणा की जे पेलू, डोक्टर विक्रम सारा भाय ने अहमदा बाद में डेक्स्टाइल इंडेस्ट्री रिसर्च शी एसेसन की आधार सिला रखी इसका उद्देश जवाब छे देश में वस्त्रो ध्योग की तक्निकी समस्यों का हल निकालना था बीजू, कॉस्मिक किरणे रहस्य मही होती है क्यूकि जवाब छे वे अंत्रिक की गहरायों से आती है प्रिजू, डोक्टर विक्रम सारापाई ने अहमदाबाद में लोक विग्नान कैंद्र एक वम नहरु विकाल संस्थान की स्थापना की क्यूकि वे जन सामन्य की विग्नान के प्रती रूची जागरित करना चाहते थे चोथू, डोक्टर विक्रम सारापई, त्रिवीत दिक्रम गए क्योंकि वहां उने थुम्बा के लॉंचिंग स्टेशन का निरिक्षन करना था प्रस्ण चोथो, नीमन लिखेत प्रस्ण के उतर एक एक वाक्यों में लिखें पहलू, गुरुदेव रविंद्रनाय टेगोर्ने बालक विक्रम के बारे में क्या पविश्यवाणी की थी कि यह बालक बढ़ा होकर बहुत यसस्वी बनेगा बिजु, विक्रम सारापई का जन्म कबर कहां हुआ था? विक्रम सारापई का जन्म 12 अगस सन 1922 को अहमदाबाद में हुआ था प्रिजु, विक्रम सारापई के माता पिता के नाम क्या थे? विक्रम सारापई के माता का नाम सरलादेवी और पिता का नाम अमलालाल था चोधु विक्रम सारापाईको किन विशयों के दिल्चस्पी थी विक्रम सारापाईको गनीत तथा पोमितिक के विशयों में गहरी दिल्चस्पी थी पैंचमु विक्रम सारापाईको भारत में किन विग्नानिकों का सानिद्य मिला विक्रम सारापाय को पारत में सर सी वी रामन तथा डॉक्टर होमी भाबा जैसे विग्णानिकों का सानिद्य मिला चटु कोस्मिक किरणों पर प्रयोक के लिए डॉक्टर विक्रम सारापाय का क्या सुझाओ था डॉक्टर विक्रम सारा भाई का सुजाव था कि कास्मिक किर्णों के प्रयोग के लिए हिमालाई के उची चोटियों बहुत उप्योगत हो अनुकुल होगी साथ मूँ डॉक्टर विक्रम सारा भाई कीन विशियों पर कारिय करते रहे हैं डॉक्टर विक्रम सारबाई परमानु सकती अंत्रिक्स विकिरण सुरिय, ग्रह, तारा, पुमेति, कादी विशियों पर कारिय करते रहें आठमू, डॉक्टर विक्रम सारबाई उच कोटी के विग्नानिक होने पर भी अन्यकिन शेत्रों में रूची रखते थे नॉमू, डॉक्टर विक्रम सारबाई की मृति कब और कहां हुई? डॉक्टर विक्रम सारबाई की मृतियों, 21 डिशेंबर सन 1971 को त्रिविंद्रम के निकट थुम्बा नामक स्थान पर हुई पांच मों निम्नलिखित प्रस्नों के उतर लिखिये पहलू डोक्टर विक्रम सारा भाई ने अमदाबाद में किन किन स्थानों की स्थापना की डोक्टर विक्रम सारा भाई ने सन 1947 में अमदाबाद में बहुती कनुसंधान प्रयक्स्थाला की स्थापना की अम्दाबाद में ही उन्होंने टेक्स्टाइल इंडेस्ट्रीज रिसर्ज एसी सेशन की उद्धार सिला रखी डॉक्टर विक्रम साराभाई के ही प्रयासों से अम्दाबाद में लोक विद्नान कैंद्रा एवं नहिरुफिकास संस्थान की स्थापनाक वुई बीजु डॉक्टर भाबा की मृति के बाद डॉक्टर विक्रम साराभाई को कौन सी जिम्मेदारी सोपी गया डॉक्टर भाबा की मृति के बाद बर्मानु उर्जा संस्थान का उत्राती दी डॉक्टर विक्रम साराभाई को सोपा गया उन्होंने पार्तिय अनुसंधान केंद्रा संगठन किया उन्होंने इस केंद्रा की कती विधियां आगे बढ़ाई आज हमारे देश में दुरसंचाट, दुतरसन और मौसम विग्नान से सबंधी तनिक उग्रहो डौक्टर विक्रम सारापाई के सफल प्रयत्न के परिणाम है हम इस द्रस्टी से उन्होंने देश की बड़ी सेवा की है त्रीजू, डौक्टर विक्रम सारापाई को किन-किन पुरस कारों से सम्मानित किया गया डोक्टर विक्रम सारापाई ने अपना संपोन जीवन भारत तथा विग्नान के विकास के लिए समर्पित कर दिया भारत के विकास में उत्कुरुष्ट योगदान के लिए उनोंने कहीं राष्टियों और आंतराष्टियों सम्मान प्राप्त हुए भारत सरकार ने सन 1966 में पद्मभुषण और सन 1972 में भारत रत्न पद्मभुषण अलंकार से उन्हें सम्मानीत किया गया हैं जोधु डोक्टर विक्रम सारापाई ने अपने जीवन में कौन-कौन से पद सुसोभीत किये डोक्टर विक्रम सारापाई ने सन 1969 में परमानु उर्जा योग के सदस्य बने पारतिय अनुसंधान केंद्र के पहले अध्यक्स विक्रम सारापाई के थे सन 1968 में उन्हेने सेंगत्य राष्ट में उन युनिस्को के विग्नान विपाक के अध्यक्स बने सन 1970 में विदेना सांती अंतराष्टी अनुमाई के 14 वी परिसत के प्रमुक बनाये गये बाद में उन्हें इसी परिसत के विग्नान विपाक का अध्यक्स बनाया गया पांच मूद डोक्टर विक्रम सारा पही ने खुद अपने नाम क्यों चिठिया लिखी होगी क्योंकि उन्हें प्रसिद्ध होने की इच्छा बच्पन से ही जाग उठी थी पांच-छवर्स के उम्र में उन्होंने देखा कि उनके पिता के नाम रोज बहुत सारे पत्र आते हैं उन्होंने सोचा कितना अच्छा है अगर मेरे नाम पी अने थी पत्र आई इसलिए खुद विक्रम सारा पही ने अपने नाम चिठिया लिखी प्रस्न चटम कोस्टक में दिये गए सब्दों को उचित क्रम में लिख कर अर्थ पूर्ण वाक्य बनाई पहलू भारती अनुसंधान केंद्र का गठन किया बीजु विक्रम साइकिल पर कला बार्जिया करते थे त्रीजु यो बालक बड़ा होकर यसस्वी बनेगा जो थोनके प्रेयासों से हमदाबाद में लोक विखनान केंद्र किस्थापना हुई है पाचमू डोक्टर विक्रम ने पारत के विक्कास के उत्कृष्ट योगदान दिया प्रसन साथ मो निमन लिखित सब्दों के वज्जन बदले पहलू लड़का तो लड़के विजु किताब तो किताबे त्रीजु नदी नदियां चुतु लिफाफा तो लिफाफे पाचमू नारी तो नारियां चुठु माली तो माले प्रसन साथ निमन लिखित वाक्यों में से रेकांकित सर्वनाम का प्रकार बताईए पेलू पेट के नीचे कोई खड़ा था कोई एडले अनिस्चीत वाचक विजु पता नहीं यह संदु किस की है अनिस्चीत वाचक त्रीजुयो सिवाजी का किल्ला है निश्चीत वाचक पैच्मो वो स्याम का मित्र हैं निश्चीत वाचक पैच्मो लड़का कुछ खाना चाहता था अनिश्चीत वाचक थेंक्यू ताहिए वाचक भूबाई जाझ से को पैच्मो भाचक पैच्मो गलिए को अनिश्चीत वाचक पैच्मो थाय को जाचक पैच्मो अजाश है झाल झाल